यह अकबार का कागज इस तरह से मोड़ेंगे ताकि उपर की जो फोल्ड है वो उपर की तरफ हो और फिर इसको आधा मोड़ दिया ठीक है बिल्कुल बीच में और ऐसे फोल्ड हम लगाएंगे कि जैसे अपने कपड़े प्रेस कर रहे हो कई बार ऐसा काम करते हैं कि वाइफ के कपड़े प्रेस करने कुछ भी मोड़ो कैसा भी टेड़ा मेड़ा और यह जो बचावा एक हिस्सा है इसको वापस उपर की तरफ मोड़ेंगे ठीक जी यह हमारी बन गई पहली टोपी और इस टोपी को छतीस गड़ में खुम्री कहते ह है खुम्री और जब बारिस ज्यादा हो और बास की या पत्तों की टोपी बनी हो तो शरीर बिल्कुल बढ़ियां बचा रहता है चलिए इसके बाद यहां से लेकर बीच की लाइन तक बिल्कुल आधा मोड़ेंगे और यह जो बचावा भाग है इसको वापस उपर की तरफ और यह बन गई हमारे दूसरी टोपी के टोपी हो गई यह मास्टर शेफ कहां सामा उनकी टोपी हो गई अब इसके बाद यह उपर वाला जो ट्रिकूर्ण है इसको मोड़ कर अंदर डाल देंगे किस तरफ अंदर डालेंगे जिस तरफ आखरी फोल्ड करा था जिस तरफ ये वाला फूल करा था उसी तरफ मोड कर उपर का त्रिकोंड अंदर बिठा देंगे ठीक है और ये बन गई हमारी तीसरी टोपी गांधी टोपी ये जो आपको शेप दिखी ये किस तरह की शेप है क्या स्पेशल है रेक्टेंगल है आयत है इतना तो दिखता है लेकिन एक खास तरीके का आयत है क्या खास है एसी चारस का वर्ग बनाना है तो इसका चेटरफल कितना हुआ अगर यए एक है तो ये दो है तो चैटर फल कितना हुआ दो हो गया चारण एक गुणा दो दो तो आपको इस आयत का चौरस बनाना इस आयत का चौरस यानि वर्ग बनाना है जिसकी जिसका छेत्रफल दो ही हो छेत्रफल इतना ही हो और चौरस बनाना है हमें करना क्या है बीच से इसको खोल देना है और बीच से खोल देने पर यह चौरस बन गया यह कैसे मानले कि यह जो हमने वर्ग बनाया इसका छेत्रफल यह जो आयत था इसके बराबर है जो चीज थी वह अंदर ही रही तो जितना पहले एरिया था उतना बाद में भी रहेगा कोई नहीं चीज तो भाहर नहीं आई मान लीजे इस पर पूरा रंग देते तो शेप चेंज हुई है तो जो एरिया पहले था वही रहेगा यह दूसरी मतलब अगर चार साल का भी बच्चा हो तो आप उसको दिखा सकते हैं तो स्क्वेर की क्या साइड होनी चाहिए ताकि एरिया दो हो है को एक हो सकती है क्या कि नहीं अगर एक और एक है तो एक गुणा एक क्या दो शाद के था तो को डूरगण डेर डेर तीन तो डेर आ से कम होना चाहिए यह यह से ज्यादा क्यूंकि टेर्कोंड देर से गुणाकरा तो सवादो हो गया और हमें दो तक आना है तो डेर से कम होना चाहिए और यह वर्ग मूल दो और स्कुरेर.UT तो ऐसी संक्या है जिसको उसी से गुणा करें तो दो आजाता है दिस इस देफिनेशन आफ स्क्वेर रूट तू यह इसकी परिभाशा है तो यह हमारी कख्षाओं में टोपी बनानी इसलिए जरूरी है कि जब आप वर्ग मूल दो बताएं तो सब से पहले यहां पर लेगी या वो उसकी परिभाशा है आप क्या करेंगे यहां पर इसको ऐसे खोल लेंगे ताकि यह कागस की जो खुलावा भागे आगे की तरफ हो और अब यह उपर जो त्रिकोन बचा है उसको ऐसे मोड़ेंगे की बीच की लाइन तक आए और फिर से ऐसे मोड़ेंगे की बीच की लाइन तक आए दोनों और इसको यह जो टोपी के यह फ्लैप बने हैं यह जो भाग निकला वाए इसके अंदर गुसा देंगे तो यह हमारा शटकोन बन जाएगा ठीक है और इसको करने के बाद हम इसे खोल लेंगे और यह चारों कोनों को एक बार दबा देंगे ऐसे यहाँ पर दूसरा तीसरा और चौथा सारे इसकी साइड्स दबा देंगे अच्छी तरह से दबा देंगे और यह हमारी बन गई चौथी टोपी कश्मीर कश्मीर की टोपी कुछ लोग बोलते हिमाचल की टोपी अब आखरी टोपी बची है और उसके लिए उसको हम क्या कहते हैं ग्रेजुएशन कैप अब क्या करेंगे यह जो दो का ट्राइंगल आपने अंदर डाले थे इनको बाहर निकाल लें और फिर हवा में भी भैगेंगे और फिर से सर पर लगा लें अब यह ग्राइजुएशन कैप हो गई एक दो तीन है यह थाँ आपने अब और लेंगल लेगा लेगे इनको अब बादेजुएशन कैप लेंगल खड़ाइशन कैप लेगा लेगे एक उड़ाएशन कैप है